Hello everyone, welcome back to the channel PES classes and this is Varun Mahajan. तो चलो शुरू करते हैं हमारा साइंस का previous years questions that ask by JKSSB in various exams. Okay, तो शुरू करने से पहले आपको मैं एक चीज़ बता दूं, कुछ बच्चे जो हैं वो बेकार के कमेंट यहाँ पे करते हैं, उनको मैं एक चीज़ बोल दूँ, देखो यार ये पढ़ने का एक इन्वायरमेंट बना हुआ है, बच्चे यहाँ पे अच्छे से पढ़ रहे हैं तो उनको पढ़ने दो। बीच में होता है ना एक दो ऐसे आ जाते हैं बच्चे जो उन्होंने पढ़ना कुछ नहीं होता, बस उनका काम होता है कमेंट करना, बिना वीडियो देखे ही कमेंट कर देना, है ना, होते हैं ऐसे कुछ। अगर वीडियो देखो कंप्लीट उसके बाद कमेंट करो, क्या गलती है बताओ। यहाँ पे कुछ बच्चे बेकार के बेफजूल के कमेंट जो है बिना वीडियो देखे ही कमेंट कर देते हैं, उन लोगों को मैं ये चीज़ बता दूँ, जो टीचर सुनते हैं, जो चैनल सुनता है ये कमेंट बेकार के वो सुनते हैं, यहाँ नहीं चलेंगे वो आपकी चीज़ें। तो इसलिए कमेंट करना बेकार के बंद करो। अगर अच्छी लगती है तो वेल डन, देखो वीडियो, नहीं अच्छी लगती है तो चैनल को छोड़ दो, अनसब्सक्राइब करो, किसी और चैनल में जाके देख लो, ठीक है। तो इसलिए जो यहाँ पढ़ रहे हैं बच्चे उनको पढ़ने दो, ये बेकार की बेफजूल की बातें जो हैं यहाँ नहीं चलेंगी। नेक्स्ट टाइम अगर आप लोगों ने ये फिर से चीज़ रिपीट होती है उनका मैं यहाँ पे नाम लूँगा और साथ ही उनके चैनल को ब्लॉक करूँगा, ठीक है। तो इसलिए बेकार के बेफजूल के कमेंट करना बंद करो, पढ़ने की तरफ जाओ। अगर समझ आ रहा अच्छी बात है, अगर नहीं समझ आ रहा तो छोड़ दो, अनसब्सक्राइब करो, किसी और चैनल से जाके पढ़ो, ठीक है। आपको यहाँ पे फ्री में कंटेंट दिया जा रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि आपसे कमेंट कुछ भी मैं सुनूंगा। होता ना कुछ बच्चे एक आधे जो है बीच में ऐसे बेकार आते हैं तो वो सारा एक माहौल जो है वो ख़राब करते हैं। तो ऐसा मुझे बोलना नहीं था बट मजबूर हूँ, ये बोलना पड़ा। बट मेजॉरिटी में हमारे बच्चे इतने अच्छे हैं जो इस समय भी अपने जो है वो आंसर्स दे रहे हैं, अच्छा रिस्पांस आ रहा है। बट होता है ना बीच में कुछ एक आधा ऐसे आ जाते हैं जिनका पढ़ने का मन तो होता नहीं है, बस उनका काम होता है नेगेटिविटी ही फैलाना। वही कुछ बच्चे दो चार ऐसे हैं बीच में जो नेगेटिविटी बस फैलाते हैं और कुछ नहीं करते। वो बाकी बच्चों का भी जो माइंड जो है डिस्ट्रैक्ट करते हैं और हमारा भी माइंड को डिस्ट्रैक्ट करते हैं, उनका तो ऑलरेडी हुआ ही होता है। तो इसलिए उनको मैं यही चीज़ बोलूँगा, ध्यान से पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, अगर समझ आ रहा है कंटिन्यू करो, नहीं समझ आ रहा तो छोड़ो, किसी और चैनल में जाके पढ़ो, ठीक है। तो चलो आगे कंटिन्यू करते हैं। बट जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनका सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करूंगा कि उन लोगों के ही कारण हमारा आज चैनल जो है पूरा वन थाउजेंड मेंबर्स जो है हमने पूरे अपने कवर कर लिए, तो उन सबका शुक्रिया, ठीक है। बट जो बच्चे नहीं बेकार के हेट हेटेड कमेंट इस टाइप के देते हैं तो उनको भी मैं यही चीज़ बोलूँगा, वो भी पूरी वीडियो देखें, पूरी वीडियो देख के अगर उनको अच्छी लगती है तो अच्छी बात है, अगर नहीं अच्छी लगती तो कमेंट्स किए बिना ही चैनल को छोड़ के किसी और में जाके वो पढ़ लें, ठीक है। चलो यार शुरू करते हैं। ऐसी बेकार की कमेंट करते हैं, दिमाग ख़राब होता है, चलो छोड़ो उन्हें। चलो देखो पहला क्वेश्चन देखो, यहाँ पे आ, बोला गया है जैसे कि आपको ये बताना है कि आ, आपको ये चीज़ बतानी है कि कौन सी डिजीज़ बेसिकली हम बात करें कॉलरा देख लो, टाइफाइड देख लो और जॉन्डिस देख लो, ठीक है। तो तो हम ये बोलेंगे ये जनरली हमें देखने को मिलती है, इस टाइप की डिजीज़ हमें देखने को मिलती है, किसके कारण देखने को मिलती है आप लोगों ने ये बताना है, ठीक है। पढ़ भी सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है which of the following is responsible for the disease such as cholera, typhoid and jaundice. तो कॉलेरा, टाइफाइड और जॉन्डिस जो है ये बेसिकली हमें देखने को मिलता है और ये किसके कारण देखने को मिलता है ये पूछा गया है, ठीक है। तो ये बताओ इसका सही आंसर क्या होगा। और कुछ बच्चे बोलते हैं कि आप टाइम जो है ज़्यादा देते हो, यार टाइम ज़्यादा नहीं दूंगा तो फिर आप ये सोचोगे कैसे, ऐसे मैं सीधे आंसर की बता दूंगा, सीधे मैं बता दूँ इसका आंसर, जैसे कि 76 का आंसर क्या है, 76 का आंसर आपका है सी, मैं सीधे ही बता दूँ आपको, है ना। कुछ बच्चे, एक बच्चे का कमेंट आया, वो बोलता है कि सर आप जो है टाइम ज़्यादा लेते हो। ओ भाई मेरे टाइम ज़्यादा इसलिए लेता हूँ ताकि आप लोग जो है क्वेश्चन पढ़ के थोड़ा अपना आंसर देख सको और साथ में अपने माइंड पे कर सको। मैं सीधे ही आंसर बता दूंगा, जैसे वाटर पोल्यूशन है इसका आंसर, तो आप सोचोगे क्या, सोचोगे कुछ नहीं, वो तो मैं बोल रहा हूँ, है ना। तो इसलिए थोड़ा टाइम देता हूँ, मैनेज करो, सोचो, दिमाग लगाओ। मैं जो बोलूँगा वो चीज़ में मुझे तो पता है, बट आप लोगों को भी जो है वो तभी पता होगी जब अपने दिमाग का इस्तेमाल करोगे। तो इसलिए उस बच्चे को मैं यही चीज़ बोलूँगा कि थोड़ा टाइम तभी मैं ज़्यादा देता हूँ ताकि आप लोग भी जो है वो सोच सको। चलो नेक्स्ट देखो, 76 का आ गया आपका C option, water pollution. Next हम बात करते हैं most of the energy that produced during the respiration is stored in, ठीक है। तो अब आपने बताना है कि मोस्ट ऑफ द एनर्जी जो हमारी प्रोड्यूस होती है रेस्पिरेशन के दौरान वो कहाँ पे स्टोर होती है, ये बताया गया है। बताओ 77 का आंसर बताओ। इसका सही आंसर आपका डी, ठीक है। Next 78, ocean thermal energy conversion system that is meant to generate power is suitable in. तो हम ये बोलेंगे जो ocean thermal energy conversion system जो है बेसिकली ये हम देखते हैं कि ये पावर जनरेशन में हमें देखने को मिलता है और ये आपको कहाँ पे uh, देखने को मिलेगा, 78 क्वेश्चन बताओ। ये आपको जनरली ट्रॉपिकल रीजन में देखने को मिलता है कि ocean thermal energy conversion system जो है जो जाना जाता है किस चीज़ के लिए, अपनी पावर जनरेशन को लेकर, ठीक है। तो ये आपको ट्रॉपिकल रीजन में सूटेबल होता हुआ देखने को मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें एटमॉस्फेयर की, आपको लेयर बतानी है जहाँ पे हमारी ओजोन लेयर जो है वो लाई करती है, यानी कि जहाँ पे ओजोन लेयर जो है वो लोकेट करती है। लोकेशन पूछी गई है, ओजोन लेयर जो है कहाँ पे लोकेट करती है, कहाँ पे हमें देखने को मिलती है एटमॉस्फेयर की कौन सी लेयर में। जैसे आपको होता है ये आपका ग्राउंड है, ग्राउंड के ऊपर आपका ट्रोपोस्फेयर है, इसके ऊपर आपका स्ट्रेटोस्फेयर है, है ना। तो इस टाइप से आपके ऊपर मेसोस्फेयर है, एक्सोस्फेयर है, थर्मोस्फेयर है। तो ऐसे ऐसे करके आपको जो है पूरी लेयर जो है वो आपको ऐसे देखने को मिलती है। तो यहाँ पे ये पूछा गया कि ओजोन लेयर आपको एटमॉस्फेयर की कौन सी लेयर में जो है वो देखने को मिलता है। तो बताओ इसका सही आंसर क्या होगा। ईजी है, रिपीटेड क्वेश्चन है, पहले भी पूछा गया हुआ है।
सही आंसर है इसका स्ट्रेटोस्फीयर, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं 80 वाला देखते हैं। यहाँ पूछा गया a natural system that consist of all plants, animals and micro organisms in an area that functioning together with an non living physical factors of the environment is called. यहाँ बेसिकली पूछा गया, सपोज करो ये एक एरिया है, ठीक है, ये एक एरिया है, एक आप नेचुरल सिस्टम बोल सकते हो। इस नेचुरल सिस्टम में आपको कुछ प्लांट्स देखने को मिल रहे हैं, कुछ आपको यहाँ पे एनिमल्स देखने को मिल रहे हैं, कुछ आपको यहाँ पे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। और साथ ही साथ हम यहाँ पे ये बोलेंगे कुछ आपको नॉन लिविंग चीज़ें भी देखने को मिल रही हैं, ठीक है, नॉन लिविंग चीज़ें कुछ यहाँ पड़ी हुई हैं, ठीक है, वो भी चीज़ें देखने को मिल रही हैं। तो यहाँ पे ये पूछा गया है कि आपको यहाँ पे एक रिलेशन बताना है। यहाँ पे बेसिकली क्या है, यहाँ पे ये सारी चीज़ें, ये लिविंग, ये लिविंग, ये लिविंग, ये नॉन लिविंग, तो इन सब के बीच में एक रिलेशन बनता हुआ देखने को मिलता है, ठीक है। इन सब के बीच में एक क्या देखने को मिलता है, एक रिलेशन देखने को मिलता है। तो इस टाइप का जो हमें रिलेशन ये लिविंग को नॉन लिविंग थिंग्स के बीच में जो है देखने को मिलता है एक पर्टिकुलर लोकेशन में, एक पर्टिकुलर एरिया में, तो इस चीज़ को क्या बोला जाता है, ये भी हम पढ़ेंगे। ये आपका आता है, इसका सही आंसर पहले आप बताओ क्या है, इकोसिस्टम, ठीक है। तो इकोसिस्टम क्या होता है, एक ऐसा आप बोल सकते हो कि एक नेचुरल सिस्टम है जहाँ पे आपको प्लांट्स, एनिमल्स, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, ठीक है, या फिर आप बोल सकते हो जितने भी लिविंग थिंग्स हैं वो और नॉन लिविंग थिंग्स जो है इनके बीच में एक इंटरेक्शन जो है वो देखने को मिलता है, ठीक है। तो उस एरिया में क्या, या उस एरि-, उस पर्टिकुलर लोकेशन, उस पर्टिकुलर फंक्शनल एरिया को हम क्या बोलेंगे, इकोसिस्टम बोलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं बॉयल्स लॉ की बात की जा रही है, आपके फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट के सिलेबस में तो नहीं है, इंस्पेक्टर के सिलेबस में भी नहीं है, बट चलो किसी एग्जाम में पूछा गया होगा। तो बॉयल्स लॉ जो है, according to the Boyle's law ये बोला गया है कि volume that occupy by the certain gas is double, ठीक है। तो वही चीज़ बोली गई है, बॉयल्स लॉ का अगर हम अप्लाई करें तो बॉयल्स लॉ ये बोलता है अगर आ, कोई एक गैस है, उस गैस का वॉल्यूम अगर हम डबल कर दें तो प्रेशर क्या होगा, ये पूछा गया है, ठीक है। तो बॉयल्स लॉ आपने अप्लाई करना है, तो आपको ये गिवन है कि वॉल्यूम अगर किसी पर्टिकुलर गैस का जो हम डबल कर दें तो प्रेशर के ऊपर क्या हमें देखने को मिलता है इफेक्ट, ठीक है, ये पूछा गया है, बताओ बॉयल्स लॉ के अंडर। तो यहाँ पे जो हमारा प्रेशर होगा वो क्या हो जाएगा गैस का, वो हो जाएगा आधा, ठीक है। वॉल्यूम अगर डबल हो जाएगा तो प्रेशर क्या हो जाएगा, हाफ, ओके। चलो नेक्स्ट, हम नेक्स्ट हम बात करें the measure of highness और लोनेस of a musical tone और साउंड is called. तो आपको एक साउंड है, एक म्यूजिकल टोन है, ठीक है, उसमें आपको कभी हाई देखने को मिलती है साउंड, एक आपको लो साउंड देखने को मिलती है, हाई साउंड फिर लो साउंड फिर हाई साउंड फिर लो साउंड, इस टाइप से आपको जो है म्यूजिकल टोन या फिर म्यूजिकल साउंड में आपको इस टाइप की चीज़ जो है वो आप क्या करते हो, फील करते हो। तो ये बेसिकली क्या चीज़ है, ये क्या चीज़ हम बोलेंगे इसको, ये रिदम है, पिच है, इंटेंसिटी है, लाउडनेस है, इस चीज़ को हम क्या बोलेंगे बताओ।
ये बेसिकली आपकी होती है। इसका सही आंसर क्या रहेगा आपका? इसका सही आंसर रहेगा आपका पिच, ठीक है। तो ये पिच है जहाँ पर आप, जहाँ पे आपको हाईनेस और लोनेस जो है म्यूजिकल टोन या म्यूजिकल साउंड में जो है वो देखने को मिलती है। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं कि why do food chains and food web start with the green plant. आपने जनरली देखा होगा फूड चेन और फूड वेब जो होती है हमारी, ये पूरी एक आपकी, uh, एक आपके नेटवर्क का एक पूरी चेन है जो आपको देखने को मिलता है। ग्रीन प्लांट से ही हमारा ये शुरुआत होती है इसकी। तो बताओ क्यों ऐसा होता है कि फूड चेन या फूड वेब जो है हमारी वो ग्रीन प्लांट से ही जो है वो शुरू होती है। जैसे आपने देखा होगा कि जैसे कि सपोज़ करो ये ग्रासेस है, ठीक है, इस ग्रासेस को आ, कौन इस इस ये जो ग्रासेस है इसके ऊपर कौन है, ग्रास हॉपर है, ठीक है। अब हम बात करें ये जो ग्रास हॉपर है इसके ऊपर कौन है, फ्रॉग, ठीक है, ये खा लेगा फ्रॉग इसको। और ये जो फ्रॉग है इस फ्रॉग को जो है वो आ, कौन खाएगा, ठीक है, सपोज़ करो कोई बड़ा सा कोई एक एनिमल है, ठीक है, वो इसको खा लेगा, ठीक है, वो इसको खा लेगा। तो फिर हम बात करते हैं अब ये वाला जो एनिमल है इसको कौन खाएगा, इसको इससे बड़ा एनिमल जो है वो खा जाएगा, है ना। तो बेसिकली आप पूरी एक अब देख रहे हो चेन पूरी एक आपको देखने को मिल रही है, है ना। तो ये बेसिकली क्या है, ये एक फूड चेन आपको देखने को मिलती है। इसका खाना ये है, इसका खाना ये है, इसका खाना ये है, इसका खाना ये है, ठीक है। तो ये आपको देखने को मिल रही है पूरी एक फूड चेन, एक फूड वेब, एक नेटवर्क जो है वो खाने का जो है वो देखने को मिल रहा है इनके बीच में। तो बेसिकली यही पूछा गया है कि क्यों फूड चेन और फूड वेब हमें जो है वो ग्रीन प्लांट से ही शुरू होता हुआ देखने को मिलता है, ये क्वेश्चन पूछा गया है भाई 83। बताओ इसका सही आंसर क्या होगा। सही आंसर इसका आपका है 83 का, क्योंकि आपको पता प्लांट्स जो है वो क्या करते हैं, जैसे हम देखें ग्रासेस ही देख लो, ये अब्जॉर्ब करते हैं जी सन एनर्जी को अब्जॉर्ब करेंगे और सन एनर्जी को अब्जॉर्ब करके ये अपना खाना जो है वो खुद से प्रोड्यूस करते हैं। जब खाना ऑटोट्रॉफ है तो खुद से खाना प्रोड्यूस किया, अब इनका खाना जो है वो खाएगा ये पर्टिकुलर एक, एक लिविंग ऑर्गेनिज्म। अब ये जो है इसको खाएगा ये पर्टिकुलर बंदा, इसको खाएगा ये पर्टिकुलर बंदा, है ना। तो ये देखो अब ये एक पूरे एक चेन आपको देखने को मिल रही है फूड की। तो यहाँ पे इसने खाना प्रोड्यूस किया और ये खाना प्रोड्यूस यहाँ तक पहुँचा, इसका खाना यहाँ तक पहुँचा, इसका खाना यहाँ तक पहुँचा, पूरी एक आपको एक चेन देखने को मिल रही है, एक लाइन देखने को मिल रही है, ठीक है। तो ये इसका सही आंसर क्या रहेगा आपका, ऑप्शन ए। नेक्स्ट हम बात करते हैं little leaf is caused due to the deficiency of. तो लिटिल लीफ जो बेसिकली ये देखने को मिलता है किस डेफिशिएंसी के कारण, किस चीज़ की कमी के कारण देखने को मिलता है। सही आंसर रहेगा इसका आपका जिंक। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं air pollution from the automobile can be controlled by fitting. तो हम ये देख रहे हैं कि आपको पता है कि ऑटोमोबाइल से कितना ज़्यादा एयर पोल्यूशन जो है वो हमें देखने को मिलता है, यानी कि एयर कितनी ज़्यादा हमें पोल्यूट होती हुई देखने को मिलती है। और इस चीज़ को कंट्रोल भी किया जा सकता है। इसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है वो पूछा गया है।
बेसिकली आप कैसे, इसका सही आंसर क्या रहेगा मैं बता देता हूँ। इसका सही आंसर है कैटालिटिक कन्वर्टर। कैटालिटिक कन्वर्टर का यूज़ करो और इससे क्या होगा, हम बोलेंगे इसकी फिटिंग से, जो ऑटोमोबाइल में कैटालिटिक कन्वर्टर का यूज़ करने से हम बोलेंगे एयर पोल्यूशन जो है वो कई हद तक जो है वो उसे हम कंट्रोल कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं कि most of the mass of the atom is concentrated. तो अभी आपको पता है ये एटम है, इस एटम का मोस्ट ऑफ द मास जो है वो कंसनट्रेटेड आपको कहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है, सबको पता है ये एटम है, इसके बीच में आपका एक न्यूक्लियस है, ठीक है ना। तो ये जो न्यूक्लियस है इसके अंदर ही आपको मोस्ट ऑफ द मास जो है इस एटम का जो है वो कंसनट्रेट होता हुआ देखने को मिलता है, है ना। तो आपको पता है कि आपके जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये आपके सराउंडिंग रिवॉल्व करेंगे, प्रोटॉन न्यूट्रॉन्स आपको इसके अंदर न्यूक्लियस के अंदर देखने को मिलेंगे, है ना। तो यही चीज़ है कि अब इस न्यूक्लियस के अंदर जब प्रोटॉन न्यूट्रॉन है तो मोस्ट ऑफ द मास जो एटम का जो है वो कहाँ पे कंसनट्रेटेड है, न्यूक्लियस के अंदर, ऑप्शन नंबर डी। अच्छा, नेक्स्ट हम बात करते हैं world water day is celebrated on. तो वर्ल्ड वाटर डे को जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है, ये कब किया जाता है बताओ। सही ऑप्शन है इसका डी, 22 मार्च को। नेक्स्ट हम बात करते हैं, आ, पूछा गया है कि करंट देखिए हमें कि इलेक्ट्रिक सर्किट है उसमें करंट आपको ज़ीरो एम्पेयर देखने को मिल रही है, और ऐसा क्यों है? एक सर्किट है वहाँ पे आपको ज़ीरो एम्पेयर की करंट यानी कि करंट फ्लो हो ही नहीं रही है, तो वो क्यों ऐसा देखने को मिलता है? क्या वोल्टेज वहाँ पे हाई होगी तभी ऐसा देखने को मिल रहा है, रेजिस्टेंस वहाँ पे लो होगी तभी देखने को मिल रहा है, या फिर सर्किट ओपन है या सर्किट क्लोज है? बताओ क्या सही आंसर इसका क्या होगा। ये तो हमें पता है, अगर रेजिस्टेंस अगर लो होगी तो आपको पता है रेजिस्टेंस जो है वो बैरियर एक्ट करती है करंट के ऊपर, यानी कि यहाँ बोला गया रेजिस्टेंस है ही नहीं, तो रेजिस्टेंस ही नहीं है तो करंट तो ज़्यादा फ्लो होनी चाहिए, बट यहाँ पे करंट क्या ज़ीरो बताई जा रही है, तो ये ऑप्शन हो ही नहीं सकता। वोल्टेज टू हाई, ठीक है, तो आपको पता है वोल्टेज अगर बड़ी ज़्यादा है तब भी ये ऑप्शन भी नहीं है, क्योंकि आपको पता है वी इज इक्वल टू क्या होता है I R, है ना, तो आप बोल सकते हैं V directly proportional to I है, तो ये भी नहीं बनता, है ना। अगर करंट ज़्यादा है तो वोल्टेज भी हमारी ज़्यादा होनी चाहिए, बट करंट यहाँ पे क्या है ज़ीरो, ओके, तो ये ऑप्शन भी नहीं है। सर्किट क्लोज, अगर सर्किट क्लोज होता तो हम बोलते हैं कि करंट का फ्लो होता। जैसे कि मैं बात करूँ यहाँ पे, यहाँ पे जैसे कि मैं बात करूँ, ये आपका सर्किट है, ठीक है, ये आपका सर्किट क्लोज है, अब यहाँ से करंट गई, ठीक है, या बैटरी बना लो, ये करंट यहाँ से गई, यहाँ से करंट गई, करंट गई, ये करंट पूरी फ्लो करेगी ना, तो करंट फ्लो हो रही है, जीरो करंट तो हो ही नहीं सकती। ये ऑप्शन हाँ आ जाके क्या बचता है, सर्किट जो है वो क्या है, ओपन है, ठीक है। सर्किट अगर ओपन होगा तो करंट का फ्लो होगा ही नहीं, सर्किट ब्रेक है, है ना। तो इसका सही आंसर क्या रहेगा आपका, ऑप्शन सी 90 का। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट आता है जी, which one of the following fuel produce less carbon dioxide when burn. तो आपको बताना है इसमें से कौन सा ऐसा फ्यूल है जो कार्बन डाइऑक्साइड की एमिशन करता है, तो है जब उसको जलाया जाता है उस फ्यूल को तो कार्बन डाइऑक्साइड की एमिशन होती तो है बट बहुत ही कम होती है, ठीक है। तो ये बताना है आपको 92 का, बताओ।
इजी है क्वेश्चन, सबको पता होगा वो क्या है जी आपकी नेचुरल गैस। नेचुरल गैस को बर्न करोगे कार्बन डाइऑक्साइड के एमिशन बहुत ही ना के बराबर होती है, ठीक है। फिर हम बात करते हैं जी नेक्स्ट आता है जी आपका फ्लोटिंग जनरेटर। जनरली यूज़ किए जाते हैं सीज़ में ताकि किस एनर्जी को हार्नेस किया जाए, एनर्जी को ऑब्टेन किया जाए। तो ये पूछा गया है कि फ्लोटिंग जनरेटर्स का यूज़ किया जाता है सी में, समुद्रों में, ताकि एनर्जी जो है वो ली जा सके, मैक्सिमम एक्सट्रैक्ट आउट की जा सके। तो वो कौन सी एनर्जी की बात की जा रही है? इजी क्वेश्चन है, पता होगा सबको, बताओ ज़रा। ये तो हो ही नहीं सकता, सी की बात हो रही है, हाइडल एनर्जी भी हो नहीं सकती, सी की बात हो रही है, या तो टाइडल होगा या तो वेव होगा, टाइडल भी नहीं हो सकता, आ जाके क्या बनता है वो वेव एनर्जी, ठीक है। सही ऑप्शन क्या है इसका, वेव एनर्जी। नेक्स्ट हम बात करते हैं, 93 हो गया। अच्छा, the mass of one hydrogen atom is approximately, तो यहाँ पूछा गया है कि वन हाइड्रोजन एटम, हाइड्रोजन को आप ऐसे लिखते हो, वन हाइड्रोजन एटम जो है इसका मास अप्रॉक्सीमेट कितना रहता है, ये पूछा गया है, बताओ ज़रा। सही ऑप्शन है इसका वन एटॉमिक मास यूनिट, यानी कि इसको आप कैसे लिखते हो, वन ए एम यू, ठीक है, इस टाइप से भी आप लिखते हो, जनरली आपने देखा होगा। ओके, नेक्स्ट स्पीडोमीटर पूछा गया है व्हीकल का। जनरली आप देखते हो गाड़ियों में स्पीडोमीटर लगाया गया होता है। अब ये स्पीडोमीटर जो गाड़ियों में होता है ये क्या चीज़ हमें शो करता है, क्या चीज़ हमें जो है वो बताता है, तो ये पूछा गया है, बताओ। तो स्पीडोमीटर जो गाड़ियों में लगाया जाता है ये हमें बताएगा इंस्टेंटेनियस स्पीड के बारे में जो है हमें बताता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि wave that has a relative long wavelength will also have relative. अब सपोज करो ये देखा जी हमने एक ही हमारी वेव है, इसकी वेवलेंथ बहुत ही लंबी है, ठीक है, जहाँ यहाँ पे आप देख सकते हो ये वेवलेंथ देखो कितनी ज़्यादा इसकी लंबी, यहाँ से लेकर आपको पूरी यहाँ तक आपको एक पूरी वेवलेंथ देखने को मिल रही है, जिसको हम लैम्डा से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये वेवलेंथ आपको एक लॉन्ग देखने को मिल रही है। तो अब ये लॉन्ग वेवलेंथ है, इसका मतलब क्या है कि टाइम पीरियड का मतलब क्या होगा, आप देख सकते हो यहाँ पे अगर वेवलेंथ लंबी है तो यहाँ तक वेव को यहाँ से यहाँ तक पूरा जाने के लिए पूरा ये हो गया हमारा पूरा टाइम पीरियड है ना, पूरी एक वेव कंप्लीट होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, हमारा टाइम पीरियड होता है। तो कितना लंबा टाइम पीरियड है, कितना लंबा टाइम लग रहा है ना, तो हम यह बोल ये बोलेंगे कि वेव अगर लॉन्ग वेवलेंथ उसकी अगर लॉन्ग है तो उसका लॉन्ग टाइम पीरियड भी हमें देखने को मिलेगा। इसका ऑप्शन क्या रहेगा, ऑप्शन इसका 96 का बी रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं 97, what is meant by marble cancer due to which the Taj Mahal is turning to yellow. Marble cancer basically का मतलब क्या है, जिसके कारण आप देखते हो ताजमहल का कलर जो है उसके मार्बल का येलो कलर हो चुका है, ठीक है। तो ये क्या मतलब हुआ मार्बल कैंसर का, ये आपने बताना है।
इसका सही आंसर है एसिडिक रेन। तो एसिडिक रेन आपको पता है कि मार्बल को करोड कर देती है, जिससे कि हम बोलेंगे कि मार्बल जो है वो वाइट से येलो में टर्न हो जाता है। ओके, 97 भी हो गया हमारा, 98 हम बात करेंगे अब। अब पूछा गया हुक्स लॉ के बारे में, पूछा गया कि हुक्स लॉ जो है वो किससे रिलेशन है, उसका क्या रिलेट करता है, ये पूछा गया हुक्स लॉ के बारे में। तो ये बताओ, सही ऑप्शन है इसका ए, ठीक है। बाकी सिलेबस में आपके नहीं है हुक्स लॉ, आप अपने हिसाब से इसे पढ़ सकते हो हुक्स लॉ को, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं which one of the following, 99, हाँ, which of one of the following physical quantity of an object specified by its speed and direction. तो बेसिकली ये बोला गया है यहाँ पे कि आपको बताना है ऐसी कौन सी फिजिकल क्वांटिटी है जिसका मैग्नीट्यूड भी है और उसकी डायरेक्शन भी है, ठीक है। यानी कि मैग्नीट्यूड की बात की जा रही है स्पीड, उसकी स्पीड भी है और स्पीड की डायरेक्शन भी है। तो आपको पता है वो क्या है, वेलोसिटी। वेलोसिटी क्या है आपका वेक्टर क्वांटिटी है ना। तो यानी कि वेलोसिटी का क्या होता है, मैग्नीट्यूड भी होता है और वेलोसिटी का क्या होती है, डायरेक्शन भी होती है। तो मैग्नीट्यूड का मतलब हो गया कि वेलोसिटी की अपनी स्पीड भी है और डायरेक्शन भी है। तो वही चीज़ पूछी गई है कि कौन सी फिजिकल क्वांटिटी है जिसकी स्पीड यानी कि मैग्नीट्यूड जो स्पीड का वो भी है और उसकी डायरेक्शन भी है। तो वो है जी आपका ऑप्शन डी, वेलोसिटी। नेक्स्ट हम बात करते हैं मोस्ट कॉमन मटेरियल जो जनरली यूज़ किया जाता है हमारा सोलर सेल्स को बनाने में। तो सबसे कॉमन मटेरियल जिसका सोलर सेल्स को बनाने में यूज़ किया जाता है, इसका सही आंसर क्या रहेगा? सही आंसर है इसका सिलिकॉन। तो सिलिकॉन का जनरली यूज़ किया जाता है सोलर सेल्स को बनाने में। ओके, तो ये था हमारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हमने डिस्कस किए जो पूछे गए हैं। ओके, तो I think आपको समझ आ गया होगा। तो इतना ही रखते हैं, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बट वही चीज़ मैं आपको बोलूँगा, वीडियो को देखा करो, ठीक है। तो आपको फ्री में चीज़ दी जा रही है तो उस चीज़ की कदर किया करो। ओके, चलो इतना ही रखते हैं, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Take care, bye bye.